हेलो दोस्तों नमस्कार होमेपेटिक टच में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं एक मेडिसिन के बारे में यानि कि एक दवा के बारे में जिसका नाम है दोस्तो आज हम लोग इस मेडिसिन के बारे में पूपी जनकारी लेंगे कि यह मेडिसिन किस-किस रोग या फिर किस-किस बीमारी में घामाता है लेकिन उससे पहले दोस्तों आप ये जान लिजे कि कोई भी मेडिसीन यानि कि कोई भी दवा किसी भी एक रोग में काम नहीं आती बलकि वो एक से अधिक रोग या बीमारी में काम आती है इससे पहले दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज मेरे चैनल के सब्सक्राइब कर दीजे और बेल आइकन को तमा दीजे ताकि आगे आने वाला अपडेट्स आपको मिल सके तो दोस्तों आप इस वीडियो के लाश टक देखते रहें आपको दिरे दिरे सब कुछ मलूम हो जाएगा जस्टिशर रूब्रम क्यूब रक्त वासक दोस्तों आज हम इस दवा के बारे में पूरी जानकारी लेंगे इसके बारे में कहा गया है कि फेफरे से रक्त का स्राव होना, ठूप के साथ खून निकलना, खानसी के साथ खून गिरना, रक्त वमन इत्यादी में जस्टिशिया एड़ेटोडा सफलता पूर्वक काम करता है लेकिन ख्षय रोग में जब रक्तस्राव बहुत ज्यादा परिमान में होता है तब जस्टिशिया रूम ही महोश्धी है उमीद करता हूँ दोस्तों आप ये वीडियो अच्छे से और ध्यान से देख्योंगे यानि कि आपको इस मेडिसिन यानि कि इस दवा के बारे में पूरी जनकारी मिल गई होगी कि ये मेडिसिन किस-किस रोग या फिर किस-किस बिमारी में काम आता है दोस्तो अगर आपको इस medicine को लेनी हो यानि कि खरीदनी हो तो आप इसे online में ले सकते हैं मैंने उसका link description में दे दिया है और रही बात इस medicine को कैसे खाया जाया तो भी आपको description में मिल जाएगा इसके अलावे दोस्तो आपको और भी अलग-अलग medicine के बारे में जानकारी लेनी हो या फिर अलग-अलग रोग या बीमारी के बारे में जानकारी लेनी हो या फिर मोजन द्वारा चिकिसा यानि कि हर घर में आसानी से उपलब्ड खाने या पीने के चीजों के द्वारा किसी भी मुद्धी बिमारी का एल्याज करने के बार में जनकारी लेनी हो तो उसका लिंक में डिस्क्रिशन में दे दिया है आप वहाँ से देख सकते हैं दोस्तों अगर आपको मेरे वीडियो चलागा होगा तो प्लिस मेरे वीडियो को लाइक जरू डूर किजिएगा और इस इस मेडिसिन के बारे में जानकारी मिल सके तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगली बार फिर आओंगा एक नए वीडियो लेके तब तक के लिए बाई